Hello and welcome guys, आज की वीडियो काफ़ी इंटरेस्टिंग और आपके लिए हेल्पफुल होने वाली है, तो बने रहना वीडियो में एंड I sure कि आपको कुछ नया डेफिनेटली सीखने को मिलेगा। तो बात करते हैं सबसे पहले दो तरह के इंटरफेसेस की, CUI जिसे हम Command User Interface या फिर कैरेक्टर User Interface भी कहते हैं, और नेक्स्ट है हमारा GUI जिसे हम Graphical User Interface भी कहते हैं। अब इन दोनों में जो बेसिक डिफरेंस है वो ये है कि कमांड या फिर कैरेक्टर User Interface में हमको जो भी टास्क परफॉर्म करना होता है उसके लिए हमें कमांड लिखने होते हैं, और यहाँ पे हमारा माउस का कोई रोल नहीं होता क्योंकि सारे ऑपरेशंस हम कीबोर्ड के थ्रू ही परफॉर्म करते हैं बाय राइटिंग कमांड्स। तो यहाँ पे मैंने कमांड प्रॉम्प्ट खोला हुआ है जो कि कमांड बेस्ड इंटरफेस है। जैसा कि आप देख सकते हैं कि यहाँ पे कोई भी आइकन्स, फोल्डर्स वगैरह कुछ नहीं दिख रहा है, बस ये ब्लैक स्क्रीन है। और इसी कमांड इंटरफेस को हम लोग कंसोल भी कहते हैं और इसी कंसोल पे हम अपना सारा ऑपरेशन परफॉर्म करते हैं। जैसे कि मुझे कोई फाइल क्रिएट करना है तो मैं लिखूंगा copy con and then file का नाम सैम्पल डॉट टी एक्स टी और यहाँ पे मैं एंटर मारूंगा। तो अब मुझे अपना फाइल का कंटेंट डालना पड़ेगा, तो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ this is my sample file and then मैं यहाँ पे कंट्रोल जेड दबा के एंटर मारूंगा एंड that's it, हमारा फाइल क्रिएट हो गया है। तो अगर मुझे अपने फाइल का कंटेंट देखना है तो मैं यहाँ पे यूज़ करूँगा टाइप कमांड। तो सबसे पहले मुझे लिखना पड़ेगा type and then space and then यहाँ पे मैं लिखूंगा फाइल का नाम। तो जैसा कि आप देख सकते हैं कि ये रहा मेरा फाइल का कंटेंट। और यही अगर मैं बात करूँ Graphical User Interface की, तो यहाँ पे हमारे पास कोई भी टास्क परफॉर्म करने के लिए कई सारे ऑप्शंस अवेलेबल हैं। जैसे कि अगर मुझे कोई फोल्डर या फाइल क्रिएट करना है तो मैं डायरेक्टली राइट क्लिक करूँगा और न्यू पे जाके अपना फोल्डर या फिर फाइल सेलेक्ट कर सकता हूँ और यहाँ पे मेरा वन क्लिक में फाइल या फोल्डर क्रिएट हो जाएगा। तो हम बेसिकली ये चार टाइप के एप्लीकेशन डेवलप करते हैं। पहला console based application, second window based application and third web based application and last mobile application. तो I hope कि आपको कंसोल बेस्ड एप्लीकेशन पता ही होगा कि क्या होता है, जिसमें कि हमारे पास कोई भी ग्राफिकल इंटरफेस नहीं होता, जैसे कि कमांड प्रॉम्प्ट एंड पावर शेल। तो अब बात करते हैं विंडो बेस्ड एप्लीकेशन की। तो अगर मैं अपने विंडो में कैलकुलेटर एप्लीकेशन खोलूँ तो आप देख सकते हैं कि ये एप्लीकेशन एक विंडो में खुला है। तो ऐसे एप्लीकेशन जो कि एक विंडो में खुले उन्हें विंडो बेस्ड एप्लीकेशन कहते हैं। इसमें हम images, window tool kits like buttons, input fields, labels etcetera का यूज़ करते हैं। बात करूँ वेब बेस्ड एप्लीकेशन क्या होते हैं, तो ये वो एप्लीकेशन होते हैं जिनको रन करने के लिए जिनको रन करने के लिए वेब ब्राउज़र का रिक्वायरमेंट होता है। तो अगर मैं अपना वेब ब्राउज़र ओपन करूँ और गूगल करूँ ऑनलाइन कैलकुलेटर एंड then इस लिंक पे क्लिक करूँ तो आप देख सकते हैं यहाँ पे जो एप्लीकेशन खुला है ये एक तरह का Web Application है। मैं यहाँ पे अपने सारे कैलकुलेशंस कर सकता हूँ, सेम लाइक जो मैं Window Application में कर रहा था। तो ये भी एक तरह का एप्लीकेशन है, लेकिन ये एक वेब ब्राउजर पे काम करता है, तो इसे हम लोग कहते हैं वेब बेस्ड एप्लीकेशन। और मोबाइल एप्लीकेशन के बारे में आप बहुत अच्छे से जानते ही होंगे कि ऐसे एप्लीकेशन जो आपके मोबाइल में रन हो सके। और ये सारे टाइप के एप्लीकेशन डेवलप करने के लिए आपको अलग अलग लैंग्वेज पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि आजकल कई सारे ऐसे लैंग्वेज हैं मार्केट में जो कि तीनों प्लेटफॉर्म के एप्लीकेशन डेवलप करने की कैपेबिलिटी रखते हैं। जैसे कि अगर मैं बात करूँ पाइथन की, तो पाइथन ऐप से आप Window Application भी डेवलप कर सकते हैं using package name T K inter, जो कि स्पेशली विंडो बेस्ड एप्लीकेशन बनाने के लिए यूज़ में लिया जाता है। एंड पाइथन के थ्रू आप वेब बेस्ड एप्लीकेशन भी बना सकते हैं, कोई वेबसाइट भी क्रिएट कर सकते हैं using package name Django. तो जैंगो फ्रेमवर्क के थ्रू आप वेबसाइट वगैरह बना सकते हैं पाइथन में। एंड लास्ट, अगर आपको कोई मोबाइल एप्लीकेशन डेवलप करना है यूजिंग पाइथन तो उसके लिए जो पैकेज है वो है कीवी। तो मैं ये नहीं बोलूँगा कि कीवी बहुत पॉपुलर पैकेज है और उससे आप बहुत हाई क्वालिटी एंड्रॉयड आप बना पाएंगे, लेकिन हाँ, कीवी के थ्रू आप कुछ हद तक बेसिक एंड्रॉयड एप्लीकेशन बना सकते हैं।